चंडीगढ़ से इस वक्त की बड़ी खबर। पंजाब के चुनावी दंगल में आपने उतारे प्रत्याशी। आम आदमी पार्टी ने पांचवी सूची की जारी, पांचवी सूची में पंद्रह उम्मीदवारों के नामों की घोषणा। अभी तक पार्टी ने कुल अट्ठासी उम्मीदवारों के नामों की की घोषणा। बड़ी खबर इस वक्त की, पंजाब चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी ने पांचवी सूची जारी कर दी है उम्मीदवारों के नामों की और इस सूची में पंद्रह उम्मीदवारों के नाम पार्टी की ओर से दिए गए हैं। अभी तक कुल अट्ठासी उम्मीदवारों के नाम साफ कर चुकी है आम आदमी पार्टी, घोषित हो चुके हैं अट्ठासी उम्मीदवार। 117 सीटों पर लड़े जाने वाले चुनाव में 88 सीटों पर आम आदमी पार्टी ने उम्मीदवारों के नाम किए तय। पांचवी सूची आम आदमी पार्टी की ओर से जारी। बड़ी खबर इस वक्त की। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी अनिल कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं। अनिल, पांचवी सूची जारी कर दी है आम आदमी पार्टी ने, अट्ठासी उम्मीदवार टोटल अब तक हो चुके हैं। इस बार जो सूची जारी की गई है, किन किन सीटों को लेकर के उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी गई है, कौन कौन से विधानसभा इनमें कवर किए गए हैं, साथ ही ये भी कि पिछली बार जो उम्मीदवार मैदान में उतारे थे क्या उसमें कोई तब्दीली देखने को मिल रही है इस बार?
देखिए, अभी तक की अगर बात की जाए तो आज पंद्रह और उम्मीदवारों की घोषणा जो है वो आम आदमी पार्टी की तरफ से कर दी गई है। अभी तक पांचवी सूची जो है ये है और अट्ठासी उम्मीदवार अभी तक घोषित कर दिए गए हैं।
हम्म।
आज जो पंद्रह उम्मीदवारों की घोषणा आम आदमी पार्टी की तरफ से की गई है वो अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में, यानी विधानसभा नंबर 10 से लेकर 109 तक जो अलग अलग विधानसभा हैं वो इसमें कवर की गई है।
जी।
यानी अधिकतर विधानसभा क्षेत्रों को कवर किया गया, उनके हलकों को इसमें कवर किया गया है। खास बात इसमें यह है कि कल ही जो पार्टी के अध्यक्ष हैं भगवंत मान, उनकी तरफ से एसएएस नगर से कुलवंत सिंह जो पूर्व मेयर भी हैं मोहाली के, उनको पार्टी में ज्वाइन करवाया गया था।
हम्म।
और आज ही जो सूची जारी की गई है पंद्रह उम्मीदवारों की, उसमें कुलवंत सिंह का नाम भी मोहाली से, यानी मोहाली में आम आदमी पार्टी की तरफ से कुलवंत सिंह को उतारा जाएगा, जो आम आदमी पार्टी में ही कल शामिल हुए थे।
हम्म। जी।
चमकौर साहिब से डॉक्टर चरणजीत सिंह है, उनको चुनावी मैदान पे आम आदमी पार्टी की तरफ से उतारा गया। हालांकि कोई बड़े नेता नहीं है आम आदमी पार्टी के, और अभी तक की जो सूची है इसमें कोई विधायक भी रिपीट जो है वो नहीं किया गया।
हम्म।
पहली जो सूची जारी की गई थी आम आदमी पार्टी की तरफ से दस नामों की, उसमें विधायकों के ही नाम थे सभी दस जो विधायक थे। उसके बाद जो तीस उम्मीदवारों की सूची जारी की गई आम आदमी पार्टी की तरफ से, दूसरी सूची जारी की गई।
जी।
उसके बाद से लेकर अभी तक पांच सूचियां जो है वो जारी की गई हैं, अलग अलग क्षेत्रों में सूचियां जारी कर दी गई हैं और अट्ठासी के करीब अभी तक उम्मीदवार जो हैं वो चुनावी मैदान में उतार दिए गए हैं। अभी भी करीब 26 के करीब उम्मीदवार जो हैं चुनावी मैदान में उतारे जाने बाकी हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से।
हम्म।
तो ये कहा जा सकता है कि देखकर, चुनावी समीकरण देखकर, हलके को देखकर, किस तरीके के उम्मीदवार हैं, इन्हें देखकर जो आम आदमी पार्टी है वो आगे बढ़ रही है।
हम्म।
जी।
बिल्कुल अनिल, ये कह सकते हैं कि आम आदमी पार्टी ही अभी तक इकलौती ऐसी पार्टी है जो लगातार जो है उम्मीदवारों के नामों की सूची जो है वो जारी करती जा रही है, उम्मीदवारों के नाम तक डिक्लेयर हो चुके हैं। ये भी आपसे जानने की हम कोशिश करेंगे कि जिन उम्मीदवारों को मैदान में उतारा जा रहा है उनकी राजनीतिक पृष्ठभूमि जो है क्या है, क्या लगता है कितनी ज्यादा पकड़ जो है जनता के बीच में उनकी है, कितना जनाधार जो है उनके साथ है?
देखिए, अभी तक आम आदमी पार्टी की तरफ से उम्मीदवारों की घोष सूची जारी की गई है अठासी, और इससे आगे केवल अकाली दल है, शिरोमणि अकाली दल, जो तेजी से जिन्होंने सबसे पहले उम्मीदवारों की घोषणा की गई थी, उसके बाद आम आदमी पार्टी की तरफ से उम्मीदवार उतारे जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अभी BJP और कांग्रेस दोनों ही जो पार्टियां हैं उनकी तरफ से उम्मीदवारों की सूचियां जो हैं वो जारी नहीं की गई हैं, यानी सबसे आगे अकाली दल है, उसके बाद आम आदमी पार्टी अपने उम्मीदवारों की घोषणा करने में नजर आ रही है।
हम्म।
अभी बड़े चेहरों की बात की जाए तो कई बड़े चेहरे जो हैं अभी आम आदमी पार्टी की तरफ से घोषणा की गई है। पहली सूची में हालांकि देखा गया था दस के करीब विधायक थे जिन्हें आम आदमी पार्टी की तरफ से रेगुलर मौका दिया गया।
हम्म।
अभी कई ऐसी सीटें हैं जिन पर बड़े चेहरे उतरेंगे, ये भी उम्मीद की जा रही है। और अलग-अलग हलके को देखकर आम आदमी पार्टी की तरफ से योजना बनाई जा रही है कि किस तरीके के उम्मीदवार जो हैं वो विनिंग Candidate उस विधानसभा क्षेत्र में हो सकते हैं।
हम्म।
तो कई तरह के समीकरण जो हैं वो आम आदमी पार्टी की तरफ से देखे जा रहे हैं। आम जो हैं Candidate के भी जो हैं आम आदमी पार्टी की सूचियों में अभी तक जो अट्ठासी उम्मीदवार उतारे गए हैं उनमें नजर आ रहे हैं।
जी बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि बेहद बड़े या नामी चेहरों को ही आम आदमी पार्टी की तरफ से मौका दिया जा रहा है। जी
अनिल, अक्सर ये भी देखा जाता है कि टिकट को लेकर जो है आपसी खींचतान भी दिखाई देती है, होड़ लग जाती है और उम्मीदवार जो हैं जो टिकट की दावेदारी के लिए बैठे होते हैं, उम्मीदवारी जताने की आस में होते हैं, उनके बीच भी काफी संघर्ष देखा जाता है। कई बार पार्टी में कलह की स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है। तो क्या यहाँ पर इस बार कुछ ऐसा देखा जा रहा है आम आदमी पार्टी के अंदर पंजाब में कि टिकट को लेकर आपसी खींचतान जो है वो देखी जा रही है या कलह जो है वो पार्टी में हो रही है?
देखिए, बिल्कुल 2017 के जो विधानसभा चुनाव थे उससे पहले एक कला देखने को मिली थी आम आदमी पार्टी में, जो सुच्चा सिंह छोटेपुर जिनकी तरफ से संगठन खड़ा किया गया था उनको किनारे कर दिया गया।
हम्म।
उसके बाद सुच्चा सिंह छोटेपुर के जो नजदीकी नेता थे वो धीरे-धीरे किनारे हुए, आपसी द्वंद्व भी जो है वो देखने को मिला।
हम्म।
लेकिन अभी तक आम आदमी पार्टी ने शायद 2017 में जो चुनाव हुए विधानसभा के, आ, उनसे सबक लेते हुए अभी आ, के जो ये चुनाव है इसमें आपसी फूट ना हो, सामंजस्य बना रहे। आ, शायद यही आ, कारण है कि अभी तक आम आदमी पार्टी की तरफ से सीएम चेहरे का ऐलान जो है आ, वो नहीं किया जा रहा, जबकि पार्टी में से भी आ, कई नेताओं की तरफ से लगातार ये मांग की जा रही है कि जल्द ही मुख्यमंत्री का चेहरा जो है आ, उसकी घोषणा कर दी जानी चाहिए।
हम्म।
लेकिन शायद आम आदमी पार्टी ये भी अंदाजा लगा रही कि अगर जल्दी उम्मीदवार जो है सीएम चेहरा अगर घोषित कर दिया गया आम आदमी पार्टी की तरफ से तो किसी तरीके की टूट-फूट या अंतर्कलह जो है वो पार्टी के सामने ना आ जाए।
हम्म।
और यही कारण है कि अभी तक आम आदमी पार्टी की तरफ से जो भी उम्मीदवारों की घोषणा की गई है वो काफी विचार विमर्श के बाद की गई है और ये भी प्रयास है कि किसी तरीके की अंतर्कलह जो है वो पार्टी में शुरू ना हो।
हम्म। जी।
जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया अनिल इस तमाम जानकारी के लिए। तो आम आदमी पार्टी की ओर से पांचवी सूची जारी कर दी गई है उम्मीदवारों के नामों की, जिसमें पंद्रह नाम जो हैं इस बार सामने आए हैं। 117 सीटों पर चुनाव होना है। हालाँकि 27 विधानसभा, 27 सीटें ऐसी शेष अभी जिन पर उम्मीदवारों के नामों की घोषणा करना बाकी है। तो काफी सधी हुई चाल जो है आम आदमी पार्टी इस वक्त चल रही है। एक दिन पहले ही चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव के नतीजे साफ आए थे। जाहिर है कि उन चुनाव के नतीजों से भी पार्टी काफी उत्साहित दिखाई दे रही है और नतीजों के अगले ही दिन पंद्रह उम्मीदवारों के नामों की पार्टी की ओर से घोषणा कर दी गई है।